हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज हम पढ़ने वाले हैं aggregate demand and related concept chapter शुरू करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं चैप्टर के अंदर कंटेंट्स, यानी कि इस चैप्टर के अंदर क्या-क्या चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पे 12 कंटेंट मैंने दे रखे हैं, ये 12 कंटेंट हम इसमें कवर करने वाले हैं। तो वन बाय वन करके एक बार देख लेते हैं हम लोग क्या-क्या चीज़ें कवर करने वाले हैं। Aggregate demand क्या होता है, फिर हम पढ़ेंगे उसके कंपोनेंट्स कौन-कौन से होते हैं aggregate demand के। यहाँ पे कुछ मॉडल्स बताए गए हैं, वो मॉडल्स की अपन बात करेंगे। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे aggregate demand के रिगार्डिंग, वो पढ़ेंगे। एक डिफरेंस होगा, वो पढ़ेंगे। Aggregate supply क्या होता है, उसके कंपोनेंट क्या होते हैं। Type of propensity to consume क्या होता है, type of propensity to save क्या होता है, ये भी पढ़ेंगे। आगे चलते हैं, उसके बाद एक रिलेशनशिप है यहाँ पे, वो रिलेशनशिप की बात करेंगे क्या है ये। इक्वेशन दे रखी है, वो इक्वेशन की बात करेंगे यहाँ पे। Ex ante और एक्स पोस्ट की बात करेंगे, ये क्या होता है, इसकी भी अपन बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये 12 कंटेंट है। अब हमारी पढ़ाई कैसे रहेगी, सबसे पहले कंटेंट नंबर 1 उठाएँगे, उसको अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। और जोन जोन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे, मैंने उसके ऊपर इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम या इंपॉर्टेंट लिख रखा होगा, वो मैं साथ में आपको बता भी दूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले aggregate demand क्या होता है, यहाँ से आइए। तो पहला क्वेश्चन है अपने सामने कि सर aggregate demand क्या होता है। तो ये रहा अपने सामने फर्स्ट क्वेश्चन। सबसे पहले स्लाइड लगा लेते हैं एक बार। तो ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, थ्योरी में ये क्वेश्चन आ सकता है पेपर में, वेरी इंपॉर्टेंट। तो aggregate demand क्या होता है, तो या तो आप उसका खाली ये जो 3 लाइन लिख रखी है ऊपर ये लिख सकते हैं, या एक डेफिनेशन दे रखी है ये डेफिनेशन कर, याद कर सकते हैं, जो भी अच्छा लगे। वैसे aggregate demand का मतलब क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। Aggregate demand का मतलब होता है, ठीक है ना, कि पूरे साल के अंदर जितने भी गुड्स और सर्विसेज जो बायर्स होते हैं ना, यानी कि जो खरीदने वाले लोग होते हैं बायर्स, है ना, तो बायर्स जो हैं, ठीक है ना, वो पूरे साल एक साल के अंदर जितने भी गुड्स और सर्विसेज की जो टोटल डिमांड करते हैं उसे aggregate demand कर, बोलते हैं, है ना। तो aggregate demand क्या होता है, it refers to the total demand, किसके लिए, for final goods and services, ठीक है ना, in an economy during an accounting year, यानी एक साल के अंदर जितने भी फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनकी टोटल डिमांड देख लो, वो aggregate demand मानी जाएगी। आप चाहो तो ये डेफिनेशन याद कर सकते हो, दोनों में से एक लिख देना, आपका काम हो जाएगा, दोनों लिखने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, ठीक है।
ओके सर, अब देखो ये जो क्वेश्चन है ऊपर aggregate demand क्या होता है, नॉर्मली ये क्वेश्चन अगर थ्योरी का आता है तो अकेले नहीं पूछते, इसके साथ साथ में कंपोनेंट भी पूछ लेते हैं आपसे, है ना। या फिर खाली अगर पूछें कि कंपोनेंट बताओ, ठीक है, तो आप उसका मीनिंग भी लिख देना पहले, aggregate demand क्या होता है, उसके बाद कंपोनेंट एक्सप्लेन करना। Aggregate demand के चार कंपोनेंट होते हैं, ये चार कंपोनेंट कौन-कौन से हैं अब हम इसको एक्सप्लेन करेंगे बिल्कुल आराम से, क्योंकि ये क्वेश्चन भी पेपर में थ्योरी का कई बार आया है, इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम मार्क कर लेंगे इसको और नोट्स लिख लेंगे अच्छे से। तो सबसे पहले आता है कि कंपोनेंट्स कौन-कौन से होते हैं। तो चार कंपोनेंट हैं। सबसे पहला आता है private consumption expenditure. Consumption expenditure इसको सी से डिनोट करते हैं, याद रखना। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर को किससे डिनोट करते हैं? सी से, है ना। तो कंपोनेंट पहला कौन सा हुआ? सी। सी का मतलब कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कौन करता है? हाउस होल्ड करते हैं। कौन करता है? हाउस होल्ड। एक साल के अंदर जो हाउस होल्ड होते हैं, ठीक है ना, उन्होंने पूरे देश के अंदर एक साल के अंदर कितने गुड्स एंड सर्विसेज के ऊपर खर्चा किया है, है ना। गुड्स एंड सर्विसेज खरीदोगे ना उन्होंने, तो पूरे साल के अंदर, एक साल के अंदर जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज उन्होंने परचेज किए हैं, देख लो टोटल खर्चा कितना है हाउस होल्ड का। ओनली हाउस होल्ड की बात की गई है यहाँ पे, याद रखना। ये वर्ड अगर आपने नहीं लिखा तो इसमें आपके नंबर नहीं मिलेंगे। हेडिंग एज इट इज होनी चाहिए और यहाँ पे हाउस होल्ड वर्ड जरूर लिखना है ना। ओके, अब आगे चलते हैं। दूसरा यहाँ पर जो कंपोनेंट है वो है investment एक्सपेंडिचर। पहला होता है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, यानी कि C plus I, investment, I मतलब investment expenditure, C plus I, दो कंपोनेंट हो गए। ओके, तो यहाँ पे आई का मतलब होता है investment एक्सपेंडिचर। ऊपर हमने बात की थी कंजम्पशन, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के अंदर हाउस होल्ड की, यहाँ पे हम बात करेंगे प्राइवेट फर्म्स की। फर्म मतलब इन्वेस्टर्स, यानी जो पैसा लगाने वाले लोग होते हैं, प्राइवेट फर्म्स की बात करनी है यहाँ पे। ऊपर हमने बात की थी गुड्स एंड सर्विसेज की, कि हाउस होल्ड जो गुड्स एंड सर्विसेज खरीदते हैं एक साल के अंदर। यहाँ पे बात करेंगे कि जो प्राइवेट फर्म्स है वो कैपिटल गुड्स के ऊपर, गुड्स एंड सर्विसेज की बात नहीं कर रहे, कैपिटल गुड्स की बात कर रहे हैं। कैपिटल गुड्स के ऊपर एक साल के अंदर जो टोटल खर्चा किया है उसको बोलते हैं investment एक्सपेंडिचर। एक बात और ध्यान रखना है आपको, ये नोट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, investment are not influence by level of income, यानी कि इनकम के साथ साथ इन्वेस्टमेंट में चेंज नहीं आता है, इन्वेस्टमेंट फिक्स रहती है, इनकम कम हो या ज़्यादा हो उससे फर्क नहीं पड़ेगा, समझ रहे हो। ओके, तो यहाँ पर ये दो पॉइंट हो गए, सी प्लस आई। तो पहले में याद रखना सी मतलब कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, आई मतलब investment एक्सपेंडिचर। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में हाउस होल्ड और गुड्स एंड सर्विसेज, और investment एक्सपेंडिचर में प्राइवेट फर्म्स कैपिटल गुड्स के ऊपर जो खर्चा करते हैं, याद रखना। अब उसके बाद आता है तीसरा कंपोनेंट जिसका नाम है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को आप जी से डिनोट करोगे, तो पहला सी, फिर आई, फिर जी।
है ना, तीन कंपोनेंट हो गए। तो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर मतलब एक साल के अंदर जो गवर्नमेंट पब्लिक वेलफेयर के लिए, पब्लिक वेलफेयर के लिए जो खर्चा करती है, पब्लिक वेलफेयर मतलब स्कूल बनाने हैं, रोड बनाने हैं, हॉस्पिटल बनाने हैं, उनके लिए, है ना। तो पब्लिक वेलफेयर के लिए एक साल के अंदर गवर्नमेंट ने जो टोटल खर्चा किया है, टोटल जो खर्चा है ना, उसे बोलते हैं गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। तो क्या हो गया, C plus I plus G, G मतलब गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट लास्ट कंपोनेंट देखते हैं इसका, और लास्ट कंपोनेंट यहाँ पे दे रखा है, ये आप देख सकते हैं, इसको बोलेंगे नेट एक्सपोर्ट। क्या बोलेंगे इसको, नेट एक्सपोर्ट। नेट एक्सपोर्ट का मतलब होता है इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का डिफरेंस को नेट एक्सपोर्ट बोलते हैं। क्लियर है? नेट एक्सपोर्ट यानी कि, और इसको लिखते कैसे हैं, एक्स माइनस एम। तो कंपोनेंट कितने हो गए, चार, ठीक है ना। तो कंपोनेंट कितने हो गए, चार। तो मैं ये बोल सकता हूँ कि एडी के चार कंपोनेंट है, कौन कौन से, सी यानी कि कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, आई मतलब इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, जी मतलब government expenditure, plus X minus M, इसको बोलते हैं net export, X minus M. I hope clear है, है ना। नेट एक्सपोर्ट क्या होता है, ठीक है ना, उसके बाद ये दो तरीके का होता है, एक पॉजिटिव नेट एक्सपोर्ट और एक होता है नेगेटिव। पॉजिटिव कब बोलेंगे, जब आप एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हो और इंपोर्ट कम करते हो, और नेगेटिव कब बोलेंगे, जब एक्सपोर्ट कम करते हो और, ठीक है ना, इंपोर्ट ज़्यादा करते हो। क्लियर है, ये है नेट एक्सपोर्ट। तो एडी के चार कंपोनेंट होते हैं, C plus I plus G plus X minus M. तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे जो एग्जाम में आ सकता है वो आ सकता है कि aggregate demand का मीनिंग लिखो और उसके कंपोनेंट को एक्सप्लेन करो। ये फाइव मार्कर तक का क्वेश्चन, ठीक है ना, सिक्स मार्कर तक का क्वेश्चन भी बन सकता है। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। थ्योरी का अगर पेपर में आता है इस चैप्टर से तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये होता है। अब इसके बाद चलते हैं आगे, थर्ड पॉइंट पढ़ने वाले हैं। थर्ड कंटेंट के अंदर क्या दे रखा है, थर्ड कंटेंट के अंदर बात कर रखी है मॉडल्स की। Aggregate demand की जब हम बात करते हैं इस चैप्टर की, तो aggregate demand के तीन मॉडल बता रखे हैं यहाँ पे टोटल। कितने बता रखे हैं, there are total three models, ठीक है ना, इन दिस चैप्टर। आपको याद सिर्फ एक ही रखना है, ठीक है ना, कौन सा वो मैं बताऊंगा आपको। पहला होता है टू सेक्टर मॉडल, एक होता है थ्री सेक्टर मॉडल और एक होता है four sector model. Four sector model तो वही है जो aggregate demand के कंपोनेंट थे, C plus I plus G X minus M. Two sector model याद रखना ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्यों? क्योंकि प्रैक्टिकल क्वेश्चन में हमेशा जब भी आपसे फॉर्मूले की बात करेंगे कि aggregate demand निकालो या aggregate demand का क्या फॉर्मूला होता है, तो याद रखना जो पहले के दो कंपोनेंट थे ना सी प्लस आई, बस वही होता है। टू सेक्टर मॉडल क्या कहता है, दो कंपोनेंट ले लो पहले पहले वाले, aggregate demand is equal to C plus I, यानी AD is equal to C plus I. Practical question में जब भी एडी बोले तो समझ जाना सी प्लस आई, बात खत्म, दो, ओके। अब इसके बाद तीन सेक्टर मॉडल क्या कहता है भाई, तीन सेक्टर मॉडल में तीन कंपोनेंट ले लो, aggregate demand is equal to C plus I plus G, और फोर सेक्टर में चार कंपोनेंट ले लो, बस इससे ही निकले हैं, बेसिकली कंपोनेंट से ही निकले हैं, ठीक है ना। टू सेक्टर में दो कंपोनेंट, तीन सेक्टर में तीन कंपोनेंट और चार सेक्टर में चार कंपोनेंट, इस तरीके से तीन मॉडल बने, है ना, क्लियर है। तो ये है आज की फर्स्ट क्लास आपकी, यहीं पे आप अपनी क्लास खत्म करते हैं।
प्रैक्टिकल क्वेश्चन के लिए ये इंपॉर्टेंट है aggregate demand का फॉर्मूला, और थ्योरी के लिए आपको पॉइंट नंबर वन मीनिंग और उसके कंपोनेंट, आज का मैं होमवर्क दे रहा हूँ क्लास का, वो आप याद करेंगे, लिख के देखेंगे। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको लिख लिया करो, ठीक है। ओके, चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के अंदर।